नमस्ते दोस्तों तो आज हम बनाएँगे मटर गोभी आलू की सब्ज़ी, वो भी chulhe per. तो देखिए यहाँ सारी सामग्री मैंने यहाँ रख ली है, तैयारी कर ली। यहाँ पे चूल्हा जलाया, chulhe पे मिट्टी का बर्तन रखा है, उसमें जीरा डाल दूँगी, तेल मेरा गर्म हो गया था तो यहाँ पे प्याज डाल दूँगी और यहाँ पे डाल दूँगी लहसुन। तो देखिए यहाँ पे chulhe पे खाना बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही यम्मी लगता है। सर्दियों में तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने बढ़िया से प्याज को भून लिया, उसमें हरी मिर्ची डाल दी, सूखे मसाले डाल दिए हैं और यहाँ पे देखिए इसको मसाले को भून लिया है, इसमें डाल दी है मटर छिली हुई। मटर को बढ़िया से भून लेंगे पाँच मिनट के लिए। मटर भी मेरी भून चुकी थी तो इसमें आलू गोभी डाल देंगे, इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। chulhe का खाना तो कुछ अलग ही लगता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो देखिए यहाँ पर बढ़िया से इसको हम भून लेंगे। यहाँ पर मैंने धनिया के डंठल डाल दिए, इनका अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में, तो इनको भी बढ़िया से डाल देंगे। और यहाँ पर देखिए ग्रेवी के अनुसार पानी डाल दिया है, बढ़िया से यहाँ पर टमाटर भी डाल दूँगी और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए यहाँ पर पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ दिया इसको ढक के। यहाँ पे आटा रखा था, मेरी कुछ हेल्प करने वाले भी हैं छत पर, क्योंकि सब लोग खाएंगे तो मज़ा आएगा। तो देखिए यहाँ पे अंगारों पे सेक लेंगे अपनी छोटी छोटी रोटियाँ, हाथों से बनी हुई रोटियाँ हैं ये मेरी, ये बहुत ही अच्छी बनती हैं, बहुत ही यम्मी टेस्ट आता है इन रोटियों का भी, इनका कुछ अलग ही टेस्ट है। तो देखिए इनको भी अच्छे से सेक लेंगे रोटियों को भी। और यहाँ पे बढ़िया सा मेरी सब्ज़ी भी धीमी धीमी आंच में पक रही है chulhe की आंच में। और यहाँ पे मेरी एक रोटी बन चुकी है, तो दूसरी भी हम इस तरीके से बना लेंगे। और यहाँ पे मेरी सब्ज़ी भी लगभग बन के तैयार होने वाली है। तो देखिए इसमें हम धनिए से इसको सर्व करेंगे और बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। तो देखिए बहुत ही यम्मी लग रही थी खाने में, बहुत ही मज़ा आ रहा था। तो देखिए यहाँ पे बन चुकी है, यहाँ से देखिए तो तोड़कर हम लोग खाएंगे। बहुत ही मुंह में पानी आने वाली सब्ज़ी बनी है, बहुत ही अच्छी लग।